Hi guys, welcome back to my channel CR kitchen vlogs. Guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शिलाजीत से भी भयंकर ताकतवर चीज़, बहुत ही बढ़िया गुणिया। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक कटोरी लेनी है और एक आपको सेब लेना है। सेब आपको बिल्कुल मीडियम लेना है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं। और इसके अंदर आपको डाल देना है एक चम्मच भर के नमक। ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है। और ऊपर से एक गिलास पानी डाल देंगे इसके अंदर। हो सके तो आप तीन चार मिनट इसे इसी तरीके से पानी में डुबो करके रखें, या फिर आप आधा घंटा भी रख सकते हैं पहले। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो इस तरीके से आप रब करके इसे साफ़ कर लें। बहुत ही बढ़िया नुस्खा है, घर में पड़ी चीज़ों से तैयार करेंगे और बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है। तो इस तरीके से रब करके आप सेब को अच्छे से साफ़ कर लें। ये करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इसके ऊपर सेफ्टी के लिए, जैसा कि आप सभी को पता होता है, इसी तरीके का केमिकल लगाया जाता है जो कि उतरता नहीं आसानी से। भिगोकर रखने से ये आसानी से उतर जाता है, थोड़ा सा रब करने से। और साथ में नमक या बेकिंग पाउडर ज़रूर डालें, इससे जल्दी साफ़ होगा। तो यहाँ पर मैंने सेब को अच्छे से साफ़ कर लिया है और आप देख सकते हैं इसके पानी का कलर कैसा हो गया है। तो अब आपको लेनी है एक प्लेट और ये सेब लेना है, बीच में से कट कर लेना है। बीच में से कट ज़रूर करें क्योंकि ये देखिए इसके अंदर जो ये अंदर का मटेरियल है, बीज है और जो गंदगी सी दिखाई देती है, ये निकाल देंगे। और बीज निकालना भी बहुत ही ज़रूरी है। सेब के बीज से कहते हैं एलर्जी इतनी ज़्यादा भयंकर हो जाती है, स्किन की एलर्जी, जो कि ठीक ही नहीं होती है। तो इस तरीके से आपको ये सारा पार्ट जो है हटा देना है। जब ये नुस्खा आप बना कर के यूज़ करोगे तो हर रोज़ आप बिना किसी के बोले ही खुद बना कर के यूज़ करोगे। इतना बढ़िया, अच्छा भी है, ताकतवर भी है, गुणिया भी है, बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं जो कि मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगी। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें क्योंकि साथ साथ मैं सारी चीज़ें बताती रहती हूँ, फिर आपको बीच में समझ में नहीं आएगा कि क्या बताया है। तो इस तरीके से आपको सेब को काट लेना है। अब आपको बीच में से चार पांच कट लगा देने हैं एक पीस के, और सब्जी की तरह इस तरीके से हम काट लेंगे। और बिल्कुल ही सिंपल नुस्खा है, टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है बनाने में और झंझट भी नहीं है। हर रोज़ बनाओ और यूज़ करो। तो यहाँ पर मैंने सेब को काट लिया है।
अब आपको आगे जो चीज़ें लेनी है वो बताती हूँ मैं क्या क्या लेना है। सबसे पहले आपको लेना है चार से पाँच बादाम और इसके बाद लेने हैं चार से पाँच किशमिश। ये छोटे वाले किशमिश हैं, यही लेने हैं आपको। और अब आपको लेना है चार मगज़, इसे खरबूजे के बीज भी बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम मिक्सर जार में डाल लेंगे। और इतना सिंपल नुस्खा शायद ही आपने कहीं पे देखा होगा, इतना बढ़िया नुस्खा है ये। अब आपको लेने हैं ये गुलाब के फूल, मार्केट में इजीली मिल जाते हैं ये, कहीं से भी आप खरीद सकते हो किराना स्टोर से। तो गुलाब के फूल आपको एक चम्मच लेने हैं। ये एक इंसान के लिए बनने वाली चीज़ है, अगर दो या चार के लिए बनाना है तो आप थोड़ी ये क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। अब आपको मिश्री लेनी है, जिसे सीटा मिश्री बोलते हैं। तो इसमें से एक चम्मच के करीब पाउडर बने, इस हिसाब से आपको मिश्री तोड़ लेनी है और इसके अंदर डायरेक्ट डाल देनी है। आप चाहें तो इसमें बूरा भी डाल सकते हैं या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि सेब वैसे भी मीठा ही होता है। थोड़ा सा टेस्ट के लिए मैंने इसके अंदर डाल दिया है ऐसे ही। तो अब आपको ढक्कन लगा करके इसकी स्मूदी बना लेनी है सेब की। इस तरीके से मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए हम इसे पीस लेंगे। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके की ये स्मूदी बन गई है। जब ऐसी कंसिस्टेंसी आ जाए तो आपको लेना है ठंडा दूध। यहाँ पे कच्चा दूध भी ले सकते हो आप। मैंने उबला हुआ ठंडा दूध लिया है फ्रिज का। दो चार चम्मच एक बार इसके अंदर दूध डाल देंगे और फिर से इसे घुमाएंगे ताकि ये जो पेस्ट हमने बनाया है ये बारीक हो जाए। इस तरीके से देखिए, दो चार बार घुमाने के बाद आपको ये एक कप दूध पूरा डाल देना है इसके अंदर। ये एक गिलास के करीब दूध है, एक इंसान के लिए है। तो ढक्कन लगा करके अब हम एक मिनट तक इसे लगातार चलाएंगे और लगातार चलाने के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके का ये घोल बन गया है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए, देखते ही आपके मुंह में पानी आएगा, इतना ये अच्छा दिखता है और इतना ही ये टेस्टी बनता है। तो ये देखिए इस तरीके का बन करके तैयार हुआ है। अब आपको कप में डाल लेना है, गिलास में डाल लेना है। गार्निशिंग के लिए या फिर इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए इसमें आप केसर ऐड कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, आप करें तो ज़रूरी नहीं है, ऐसे भी आप इसे पी सकते हैं। लेकिन और ज़्यादा हेल्दी और ताकतवर बनाने के लिए आप इस तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे कब पीना है, तो सुबह आप खाली पेट इसे बना करके पी सकते हैं। जिम करने वाले जितने भी हैं, वो आप एक्सरसाइज करने के तुरंत बाद इसे बना करके पी सकते हैं। आपको शिलाजीत खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ताकत के लिए जो लोग खाते हैं तो वो भी इसके आगे फेल है। ये इतनी बढ़िया डाइट बन करके तैयार हो गई है। इससे आपका वेट लॉस भी होगा, साथ में इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा है, पाचन तंत्र जो है आपका वो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, कब्ज की समस्या नहीं होगी। इतने सारे इसके बेनिफिट हैं, आप देख सकते हैं। और पीने में इतना टेस्टी है और उतना ही हेल्दी है। तो इस तरीके से आप ये बना करके पी सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की कोई बीमारी है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो आप ना पिए, अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही पिए। बाकी इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि सारी नेचुरल चीज़ें इसके अंदर हमने डाली हैं। रोज़ाना आप पी सकते हो, एक्सरसाइज करने के बाद पी सकते हो, वरना आपको वीकनेस, थकान महसूस होती है तो आप डेली इसे बना करके सुबह खाली पेट पी सकते हैं, या फिर दिन में एक बार आप कभी भी इसे पी सकते हैं। इससे आपको फ़ायदा होगा कि एनर्जी जो है आपकी, जो लेवल गिर चुका है एनर्जी का, वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। जो ढीलापन, थकान महसूस होती है वो भी धीरे धीरे सुधार हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो? Bye bye.